हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग प्रश्न एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर दूसरा हल करेंगे, जिसमें दिया है कि दर्शाइए कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक संख्या सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का है, जहाँ क्यू एक विषम पूर्णांक है। हम लोग मानेंगे पर उसके सबसे पहले हम लोग मानेंगे कि धनात्मक पूर्णांक संख्या बराबर ए और सिक्स ए बराबर क्यू, और हम लोग शेष शेष मानेंगे कि शेष equal to zero one two three four. Four से ऊपर क्यों नहीं मान मान सकते, जहाँ कि हम लोग आखिरी में दिया है फाइव, इसलिए हम फोर से ऊपर तक नहीं मानेंगे, बस यही तक तक रहेंगे। अब आगे चलते हैं, हल करते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं तो फिर ए ए आप लोग देखा होगा कि यूक्लिड विभाजन द्वारा बी क्यू प्लस आर, देखो ये यहाँ हमारा शेष जितना जिसे हम लोग भाग देंगे और यह है। उसके बाद हम इसी फार्मूला में रख रख के चेक करेंगे। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर वन दिया है, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं। लिखेंगे हम लोग सिक्स क्यू प्लस, और यहाँ पर पहले हम लोग जीरो रखेंगे, रिमाइंडर इक्वल टू जीरो। इसको हल करेंगे थोड़ा से तो आएंगे सिक्स क्यू प्लस वन, नहीं ओ सॉरी इसको काट दो, बस सिक्स क्यू आएगा। उसके बाद फिर हम लोग आगे हल करेंगे, सिक्स क्यू प्लस अब वन रखेंगे, वन इक्वल टू अब कितना आएगा, सिक्स क्यू प्लस वन, ये आ गया। अब अब टू रखेंगे इसी प्रकार, six Q plus two equal to six Q plus two. अब इसमें से टू कामन ले लीजिए, टू कामन लेंगे तो two three Q plus one, अब भाग कर देंगे टू से, टू से टू कट गया, अब आएगा सिक्स क्यू प्लस वन। अब थ्री रखेंगे, थ्री रखेंगे तो फिर आएगा सिक्स क्यू प्लस थ्री। इसमें तो कुछ टू से कॉमन लेबे नहीं करेंगे, पूछा है विषम पूर्णांक संख्या इसलिए टू से कॉमन लिए थे। अब फिर रखेंगे सिक्स क्यू प्लस Four equal to six Q plus four. अब इसमें से टू कॉमन लेंगे तो two bracket six Q plus four, ओहो सॉरी यहाँ पर थ्री आएगा, थ्री और यहाँ पर टू ब्रैकेट बंद, टू से भाग कर देंगे, कट जाएगा, फिर आएगा थ्री क्यू प्लस टू आ गया। अब फोर रखें, अब एक आखिरी रखेंगे, फाइव रख सकते हैं भी नहीं रख सकते हैं, रख के चेक कर लें। और यहाँ पर फाइव रखेंगे तो सिक्स क्यू प्लस फाइव। आप देख सकते हैं कि अब पहले में देख सकते हैं कि सिक्स क्यू प्लस वन आया है तो इसका विषम पूर्णांक है, तो मतलब कह सकते हैं कि यस इसमें भी आया है और फिर यहाँ पर भी आया है, देख सकते हैं, और फिर यहाँ पर आया है भी, जितना बोल रहा था। तो, तो फिर आखिरी में हम कह सकते हैं चूँकि यह एक एक विषम पूर्णांक संख्या है। यहीं पर आज हम लोग को वीडियो ख़त्म हो गया और आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब कर दें। चलते हैं, धन्यवाद।